आज की इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने इंस्टाग्राम पर जो रील शेयर करते हैं उसे Facebook पर भी कैसे शेयर कर सकते हैं। यानी कि जो रील आप इंस्टाग्राम पर पोस्ट करोगे वो बिल्कुल same to same reel Facebook पर भी शेयर हो जाएगी, ठीक है। तो Facebook पर आप काफ़ी reels देखते होंगे शॉर्ट्स टाइप में, तो वो यहाँ पे शेयर हो जाएगी। अब इसके लिए यहाँ पे मैं आपको Facebook पर दिखा देता हूँ कि मैंने जो रील शेयर की हुई है इंस्टाग्राम पे, कल मैंने एक रील शेयर की थी, वो रील एज it is यहाँ पर भी शेयर हो चुकी है। तो आज इस Video में मैं आपको बताऊंगा सारा प्रोसेस, तो आपको ये Video कंप्लीट देखना है कि कैसे आप इंस्टाग्राम की रील को Facebook की रील पर शेयर कर सकते हैं, और वो भी ऑटोमेटिकली, आपको कुछ भी उसमें एक्स्ट्रा स्टेप्स नहीं कर रहे हैं। तो आपको मेक श्योर करना है, आपको इंस्टाग्राम ओपन करके देखना है कि आपका Facebook अकाउंट जो है वो इंस्टाग्राम से लिंक है या फिर नहीं। तो इसके लिए आपको इंस्टाग्राम की सेटिंग्स में जाना है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करके थ्री लाइंस पे, उसके बाद सेटिंग्स में जाओ। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको अकाउंट में जाना है। अकाउंट में जाने के बाद आपको यहाँ पे शेयरिंग टू अदर ऐप्स नाम का एक ऑप्शन मिलता है, उसमें आप चले जाओ। यहाँ पे आपको Facebook दिख जाएगा। Facebook पर अगर आपका अकाउंट लिंक है तो अच्छी बात है, अगर नहीं लिंक है तो आपको उसे लिंक कर देना है। तो लिंक आपको लॉगिन करना पड़ेगा, आप उसको कर लो। अगर आपका लिंक है पहले से ही तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद आप गुड टू गो हो। उसके बाद मैं जो स्टेप्स बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है। तो यहाँ पे मैंने प्लस आइकन पे क्लिक करके आप रील ऐड कर सकते हो। वैसे मैंने पहले ही ड्राफ्ट करके एक रील को जो है आ, सेव कर रखा है, उसे मैं पोस्ट करने वाला था। यहाँ पे ये वाली रील जो है इस पर मैंने डिस्क्रिप्शन वगैरह सारी चीज़ें लिख दी है पहले से ही। तो आपको जो reels शेयर करनी है इंस्टाग्राम रील और Facebook पर भी, उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, उस पर डिस्क्रिप्शन लगा दीजिए, उसका थंबनेल आप ऐड कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ जब आप आओगे तो आपको एक ऑप्शन मिलता है share to facebook. अगर आपका Facebook लिंक है तभी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे ये ऑन है, अगर आपका ये ऑफ है तो आपको इसे ऑन कर देना है। और जैसे ही आप इसे ऑन कर दोगे आपका जो रील है वो ऑटोमेटिकली Facebook पर भी शेयर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप इसको शेयर कर सकते हो। बाकी आपको यहाँ पे और ज़्यादा कुछ स्टेप्स फॉलो नहीं करने हैं, जो भी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे होगा वही आपका Facebook पर भी एज it is post हो जाएगा, ठीक है। और लोग आपके आपके फ्रेंड्स जो है वो स्वाइप करके देख पाएंगे। मोर सेटिंग्स में आपको एक ही चीज़ मिलती है काम की, जो है अपलोड एट हाईएस्ट क्वालिटी, जिससे कि आपकी क्वालिटी कम नहीं होगी Facebook पर जाने के बाद भी। तो इस तरीके का हमारा जो रील है वो मैंने सारी चीज़ें यहाँ पे हैशटैग वगैरह सारा चीज़ें लगा कर यहाँ पे ओके कर दिया है। और अब हम लोग इसे जो है वो शेयर करने वाले हैं। तो share to Facebook पर आपको इसे ऑन ही रखना है, ऑफ नहीं करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो रील हमारी आ रही है इसे यहाँ पे ईजिली हमको शेयर कर देना है। अब शेयर कर दिया है मैंने, यहाँ पे शेयरिंग टू reels ऑप्शन यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल रहा है। अब नेट थोड़ा स्लो है और मैंने हाईएस्ट क्वालिटी सेलेक्ट कर रखा है, तो इसमें हो सकता है थोड़ा सा टाइम लग जाए, ठीक है। इसी में मेरा फ्रेंड भी इसी में कॉल कर रहा है, तो उसको हम लोग कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। इसको हम कट करके उसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमारी जो रील है वो पोस्ट हो जाती है। उसके बाद मैं आपको मिलता हूँ। यहाँ पे हमारी रील जो है वो इंस्टाग्राम पर पोस्ट हो चुकी है। फाइनली मैंने रिकॉर्डिंग को पॉज कर दिया था। तो यहाँ पे देखिए हमारी रील जो है वो पोस्ट हो चुकी है यहाँ पे, और यही रील जो है वो Facebook पर भी एज इट इज़ पोस्ट हो चुकी है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, नोटिफिकेशन मेरे पास आ चुका है, your reel is ready to view. इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए वही reel same to same as it is post हो चुकी है यहाँ पे भी, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है वो रील को, अपने Instagram रील को Facebook पर शेयर कर सकते हो। मैंने लाइव प्रोसेस आपको यहाँ पे दिखा दिया है, और अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.